भारती। दिल्ली पुलिस को बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। पुलिस की स्पेशल सेल ने पुणे आईएसआईएस मॉड्यूल के आतंकी शाहनवाज की दिल्ली से गिरफ्तारी हुई है। क्या था पूरा मामला, देखते हैं खास रिपोर्ट अंदर की बात में।
दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने आईएसआईएसआई मॉड्यूल के एक आतंकी को गिरफ्तार किया है। आतंकी का नाम शाहनवाज बताया गया है, जिसकी गिरफ्तारी दिल्ली से हुई है। राष्ट्रीय सुरक्षा एजेंसी ने इस आतंकी के ऊपर तीन लाख रुपए का इनाम रखा हुआ था। ये आतंकी एनआईए का मोस्ट वांटेड आतंकी है, जिसे शाहनवाज उर्फ सैफी उज्जमा के तौर पर भी जाना जाता है। शाहनवाज पुणे आईएसआईएस के केस में वांटेड थे। दिल्ली पुलिस ने बताया कि शाहनवाज दिल्ली का ही रहने वाला है, वह पेशे से इंजीनियर है। आतंकी शाहनवाज पुणे पुलिस की कस्टडी से फरार होकर दिल्ली में ठिकाना बनाकर रह रहा था। फिलहाल आतंकी से पूछताछ की जा रही है कि दरअसल एनआईए ने आईएसआईएस पुणे मॉड्यूल मामले में सात लोगों को पकड़ा था। इस दौरान तीन आतंकी फरार हो गए और वह दिल्ली में आकर छिप गए। इन्हीं तीन आतंकवादियों में से एक शाहनवाज उर्फ सैफी उज्जमा है। दिल्ली पुलिस को आईएसआईएस के तीन आतंकियों के राजधानी में छिपने की खबर दी गई थी। इसके बाद से ही पुलिस अलर्ट मोड पर आ गई और तीनों की तलाश शुरू कर दी। पुलिस को बड़ी कामयाबी हासिल हुई जब शाहनवाज को पकड़ा गया। हालांकि अभी भी पुणे आईएसआईएस के केस में वांटेड दो आतंकी रिजवान अब्दुल हाजी अली और अब्दुल्ला फयाज शेख फरार चल रहे हैं। पुलिस को इनकी भी तलाश है। Bureau report, GSTV.
चुनाव के लिहाज से 2023 और 2024 काफी महत्वपूर्ण है। नवंबर दिसंबर में भी कई राज्यों में विधानसभा चुनाव होंगे। कौन से राज्यों में अभी अगले साल चुनाव होने वाले हैं, कैसी होगी राजनीतिक रणनीति, देखते हैं अंदर की बात में।
चुनावों के लिहाज से 2023 और 2024 काफी महत्वपूर्ण है। इस साल जहां अभी तक त्रिपुरा, मेघालय, नागालैंड और कर्नाटक में सफलतापूर्वक विधानसभा चुनाव हो चुके हैं, तो वहीं नवंबर दिसंबर में भी कई राज्यों में विधानसभा चुनाव होंगे। आंध्र प्रदेश विधानसभा का कार्यकाल अगले साल 11 जून तक है। ऐसे में उम्मीद जताई जा रही है कि यहां जून से पहले विधानसभा चुनाव हो सकते हैं। अरुणाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव अप्रैल 2023 में या उससे पहले होने की उम्मीद है। अप्रैल 2019 में हुए पिछले विधानसभा चुनाव में भाजपा ने राज्य विधानसभा की 60 सीटों में से 41 सीटें हासिल की थी। एक सदस्यों वाली ओडिशा विधानसभा के लिए जून 2024 से पहले चुनाव होने की उम्मीद है। यहां अप्रैल 2019 में हुए विधानसभा चुनाव में नवीन पटनायक के नेतृत्व वाले बीजू जनता दल को 112 सीटें मिली थी। महाराष्ट्र विधानसभा में दो सदस्य हैं, जहां अक्टूबर 2024 से पहले चुनाव हो सकते हैं। पिछला विधानसभा चुनाव अक्टूबर 2019 में हुआ था, तब बीजेपी को 105 सीटें और शिवसेना को 56 सीटें मिली थी। Bureau report, GSTV.
Maharashtra में मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और उप मुख्यमंत्री अजीत पवार के बीच अक्सर नाराजगी की खबरें सामने आती रहती है। अब खबर है कि गणेश उत्सव के दौरान डिप्टी सीएम पवार सीएम शिंदे के आवास पर नहीं गए थे। क्या एकनाथ शिंदे और अजीत पवार के बीच चल रही है नाराजगी? देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
महाराष्ट्र में सीएम एकनाथ शिंदे के मुंबई स्थित वर्षा आवास पर बप्पा के दर्शन के लिए बॉलीवुड जगत से कई लोग शामिल हुए। इसमें दुनिया के सबसे अमीर शख्स मुकेश अंबानी के परिवार के साथ शाहरुख खान, सलमान खान जैसे दिग्गज कलाकार भी मौजूद थे। लेकिन गणेशोत्सव में अजीत पवार की गैर मौजूदगी की चर्चा रही। अजीत पवार ने गणेशोत्सव के दौरान मुंबई के लालबाग स्थित सिद्धि विनायक मंदिर का दौरा किया। इतना ही नहीं, अजीत पवार उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के आवास पर भी शामिल हुए, लेकिन मुंबई में होने के बावजूद अजीत पवार ने मुख्यमंत्री आवास से परहेज किया। जब दीपक केसरकर से इस बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा, एकनाथ शिंदे और अजीत पवार के बीच अच्छे रिश्ते हैं, शायद मुख्यमंत्री आवास पर गलती से गणपति छूट गए। अजीत पवार के सरकार में शामिल होने के बाद से कहा जा रहा है कि शिंदे गुट के विधायकों में काफी बेचैनी है। अजीत पवार की वजह से शिंदे गुट के कई लोगों के सपने बदल गए हैं। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और देवेंद्र फडणवीस एक दूसरे के आधिकारिक आवास पर तभी मिले जब भाजपा के राष्ट्रीय नेता मुंबई आए। हालांकि उप मुख्यमंत्री अजीत पवार इस जगह पर कहीं भी नजर नहीं आए। Bureau report, GSTV.
में हर साल किसी भी राज्य में चुनाव का मौसम बना रहता है, लेकिन दुनिया में एक देश ऐसा है जहां पर छह महीने पर चुनाव होता है और सबसे हैरानी की बात, हर इलेक्शन के बाद वहां का राष्ट्राध्यक्ष बदल जाता है। कौन है वो देश, क्यों हर महीने छह महीने पर होता रहता है चुनाव? देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
भारत एक ऐसा देश है जहां साल भर किसी न किसी जगह कोई ना कोई चुनाव होता ही रहता है, लेकिन आज हम जिस देश की बात कर रहे हैं वहां हर छह महीने पर चुनाव होता है और सबसे बड़ी बात कि चुनाव होते ही वहां राष्ट्राध्यक्ष बदल जाता है। ये देश कहीं और नहीं बल्कि यूरोप में है। यूरोप के इस देश का नाम है सैन मरीनो। इस देश में हर छह महीने पर चुनाव है और सबसे हैरानी की बात, हर इलेक्शन के बाद वहां का राष्ट्राध्यक्ष बदल जाता है। जो भी नया राष्ट्राध्यक्ष चुना जाता है उसे उस देश के लोग कैप्टन रिजेंट कहते हैं। हालांकि कैप्टन रिजेंट को चुनने के लिए ग्रेट और जनरल काउंसिल के 60 सदस्य वोट डालते हैं। दरअसल सैन मरीनो देश दुनिया का सबसे पुराना लोकतांत्रिक देश है। यहाँ की आबादी करीब चौंतीस हजार है। आपको बता दें, इस देश में सबसे पहली बार चुनाव साल 1243 में हुआ था। यहाँ के संसद को अरेंगो कहा जाता है। इस देश में संविधान 1600 में लागू हुआ था। Bureau report, GSTV.